खूबसूरत चेहरा पाने के लिए हम बहुत सारे घरेलू नुस्खे ट्राई करते हैं। उसी में एक घरेलू नुस्खा है नींबू और शहद का, जो कि आप सभी जानते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं नींबू और शहद के फेस पैक के बारे में ही बताऊंगी कि इसे कैसे और कब इस्तेमाल करना है, ताकि इस फेस पैक का सही रिजल्ट आपको मिल सके और किसी भी तरह की कोई स्किन प्रॉब्लम आपको ना हो। तो अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Sahnaz Parveen और मेरा नाम है शहनाज़। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बगल में इस बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, क्योंकि मैं इस चैनल पर अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाती रहती हूँ। तो चलिए सबसे पहले आपको फेस पैक बनाकर दिखाती हूँ। इसमें आधा चम्मच आपको नींबू का रस लेना है और आधा चम्मच के करीब ही आपको शहद इसमें ऐड करना है और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। फ्रेंड्स, नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है और ये एक अच्छा स्किन वाइटनिंग और ब्लीचिंग एजेंट है। ये हमारे स्किन के दाग धब्बों को लाइटन कर, हमारे कॉम्प्लेक्शन को भी काफ़ी हद तक लाइटन कर देता है। शहद हमारी स्किन को अच्छे से हाइड्रेट और मॉइस्चराइज़ करता है। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इस फेस पैक को लगाना कैसे है। आपको रात में सोने से आधा घंटा पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश करना है और पूरे फेस पर इस फेस पैक को अच्छे से लगाना है।
और
जब ये अच्छे से सूख जाए तब इसे धो लेना है। धोने के बाद आप एक अच्छा मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं। तो चलिए मैं अब आपको बता देती हूँ कि इसको लगाने से पहले क्या-क्या सावधानियाँ हमें बरतनी चाहिए। जब भी आप ये फेस पैक लगाएं तो ध्यान रखें कि आपको धूप में नहीं निकलना है और सबसे अच्छा रहेगा कि आप इस फेस पैक को रात के टाइम ही लगाएं। और अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो इस फेस पैक को आपको नहीं लगाना है, क्योंकि अगर आप इसे लगाएंगे तो आपकी स्किन इरिटेट होगी, आपको खुजली, रेडनेस और रैशेस हो जाएंगे। ये फेस पैक वैसे तो सभी स्किन टाइप वालों के लिए है, लेकिन हम मैं कहूँगी कि जब भी आप इस फेस पैक को ट्राई करें तो एक बार पैच टेस्ट ज़रूर कर लें। अगर आपको इरिटेशन लग रहा है तो आप इसे ना लगाएं। ये कुछ सावधानियां हैं जो आपको ध्यान रखना है। तो ये थी मेरी वीडियो नींबू और शहद के फेस पैक पर। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पर लिखकर ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।